बहराईज जिलके लोधन पुर्वा यादवपुर इस गाउं में हम यहां पर मौजूद हैं और यहां एक बार फिर आधी रात बीच चुकी है भेडिये ने हमला किया है और परीजन रोते नजर आ रहे हैं आपका बेटा था जिस पर हमला किया है हमत कीजिए थोड़ा सा क्योंकि वह अस्पताल में है इस समय अब अभी अस्पताल से बताये हुए तब यह ठीक है तब यह ठीक है कह रहे हैं जो अगाउं के लोग बता रहे हैं कि तभी ठीक है अभी अस्पताल में आपका बच्चा गाउं की कुछ और लोग आप उसकी बहन है क्या नाम भाई का आपके जिस पर हमला किया और आपका नाम हमारा नाम है लूसा तो कहां पर सो रहा था तो हम लग दिया जी अब घर पर ही थे तो घर के लोग कह रहे हैं कि तभी तभी उसके ठीक है तभी तुसके ठीक है अच्छा पानी चल रहा है उसका इलाज हो रहा है हमका देखी है अच्छा अच्छा थोरा अच्छा पर हमको देखी है अच्छा अच्छा का ना है तुटा मैक पुलाल जी देखो आपके बेटी की तवियर ठीक है ये देखो सामने से ही बात हो रही है अस्पताल में है और वो पूरी बात करके बता भी रहा है कि अभी मैं ठीक हूँ मेरी तवियर ठीक है का खड़े हो खड़े हो खड़े होगे है कि अभी में अड़ीड़े गुक्ति अगटीक अगर्चार्व अब बता दाधा अब में ठीक है परही है इस अपरी देख्टेले अधिर शाशेवार्गार्टाल सब्सक्राइए संगमलाल की यह तस्वीर है और उनके पिता इस वक्त जिस तरह से वह आहत है और कर सकते हैं कि एक के बाद एक जिस तरह से हमले हो रहे हैं यहां पर उसकी वजह सब्सक्क्क वह सब्सक्राइबेज़ से और अब पूरे गाहूं में इसरी के से तकलीफ और दुख की लहर है गाहन के कही sharper कत Stre अच्छा किया नाम आपका रामदास क्या हुआ वो घर के अंदर था तब हम ने घर के अंदर नहीं पर गेट पे ता साहिब तो ये इस तरीके से ये खाट भी लगी हुई है बाहर सो रहे थे कुछ लोग अच्छा अच्छा इस दर्वाजे से वो बाहर निकला जैसे ही तो दर्वाजे के बाहर ही कॉर्णर में जहां मबेशी बांधे जाते हैं इस तरफ कहीं छुपा हुआ वो भेडिया बैठा हुआ था और यहीं से आकर के तुरंत उसने हमला किया है कुछ पैर की निशान भी हम यहां देख सकते हैं और यह एक दलदल का इलाका है और पीछे यहां पर यह घनी जाडिया भी दिखाई दे रही है साब तोर पर और माना जा रहा है कि संभावते भेडिये यहीं पर छुप करके बैठी हुए थे और इनमें से एक भेडिया जो है वो आकर यहां हमला करता दिखाई दिया है परिवार के कुछ लोग यहां पर अभी भी मौझूद है और यही पर उसने हमला किया है पिर बच्चा है वो यहां से घायल होकर अंदर गया है और भेडिया भी साथ में अंदर आ गया अच्छा ठीक है और यह घर के तमाम हाँ पर लोग मौझूद है और जैसे ही वो लड़का जब गायल हुआ था उसके बाद वो एक बार फिर घर के भीतर दाखिल हुआ है यह घरके लोग है यहां पर लेकिन खास बात यह दादी हैं हां यह ढादी है दादी है दादी आप घर में थे जब भेडिया हमला किया मैं आप दादी हो हाँ क्याम किया आपके बच्चे पर बढोल आख क्या हुआ क्या हुआ बताओ क्या यह एक बड़ी दिक्कत भी है आप उनकी बहन है भाई का नाम क्या है संगम लाल तो क्या हुआ कैसे आप बताएंगी जारा कैसे उसने हमला किया यहां पहुंचा है तैसे काट कर मतलब नीचे गिर गवा तो हम उका रोके लगें फिर उके बाद में तब खुब चिला लग जब उपासी चड़ गवा तो खुब चिला लग कि हमको बचाई लो दीदी हम मतलब चुटाएंगें जादा मतला हम बच बैना तो हम देखें तो हम देखें चड़ाऊ पासी तो हम सोचे न मतलब कुटा हो तो किसा कथो हम जानवर तरीकी के से तब फिर कहने हम जाए रहा हम विर्या फवर हम रह Capitol उन चाहिए ने पर पकड़ यहां पर पकड़ कर रहा था तो यह जैसे ही दरवादे से कदम बहार रखा है आपके भाई ने वैसे ही इसके पास में यहां कहीं चीपा बैठा था अच्छा बताई जैसे आप साथ में निकल रही थी अपने भाई के अच्छा जैसे यहां बाहर आया है दर्वाजी के बाहर यहीं पर कहीं वो भेडिया बैठा था तो हम सोचें कि भाईया मतलब वू चलागा नलपा जात रहा है तो नलो पना जाएक पर इससे मतलब वू सोच किला पानी लोटां भली तो दादी का बुला ले चलतो खाना खालें के भाईया तुम पानी भल्यों हम दादी घुराई दी तो हम जैसे वह गया तैसे चिला ने तैसा हम मुआ से दवर की आये हैं और फिर उका देखा है भागते उधरी धरगा उपा चड़े भी देखा है आपके भाई को भेडिया ने नीचे गिरा दिया था इसी दौरा जब यहां पर ही यहीं पागिड़ गया तो वह कुछ कोशिश कर रहा था कि बेडिये को दूर भगा पाए आप नजदीक से थी आपने देखा वो भेडिया जैसे हम लाकरत भी देखा हुआ फिर हम पकरें फिर रखो जब भाग गवा तो हम भाईया को उठान फिर चिलाए लगें खुब जोर से तब बढ़के अपा हमां सब लोगा वहां दिखा आपको कुछ लोग कह रहें कि सिया भी है इस तरहें घर के आप आस आते हैं तो क्या सियार नहीं था कहीं नहीं हमस्तुर मोह था किस तरह से वह दिखाई दे रहा था जोड़ा सम्झा करें बाकि लोग समझ सकें कि इस तरह का इससे बच्छ कर रहें था तो तरीके से रहा तो अतना सा रहा और मतलब लंबा ज्यादा रहा समझ के तो आप उसके नर्दीक आ गई थी जब हमला कर रहा था यहां पर नए जैसे हम यहां पर वहां थे इस था मरा तिरिया फिर हम जैसे मतलब सोचन कि लाई प्रिद ही मतलब रखा तो हम सोचन उठाए तो मतलब थुनी माजर्ट करें तो हम सोचन की कुट्टा उत्ता तॉ बेमार देव भाग जी है तो जिसे हम थुरी नहलें खुब जोर से दवरों भाईया का मतलब लई डारी से तुब बहुर के पहुंचा था जया हम भाग गवा पढ़ता है स्कूल जाता है रब्बन उकार तो यह उसी जगे पर है और बहन खुद चश्मदीत जो बता रही है कि कोई दूसरा और जानवर नहीं है क्योंकि हमने उनसे पूछा भी है कि क्या कहीं कोई दूसरा प्राणी तो नहीं उन्होंने कहा कि वो फर्क जानती है सियार क जरीए भी वो धमाका करने की कोशिश कर रहा है ताकि वो सियार इस डर से बाहर चला जाए जी पराण सबकों देखा था बिल्कुल तो यह यह पिता है उनके और आप भी घर में थे उस समय हम नहीं साजी अच्छा आप बाहर थे हम बाहर थे जी वह आप बता कि बाद कर लो बढ़ी तकलीफ है और इस तरह से भीडियों का हमला लगातार बढ़ता चला जा रहा है शासन प्रशासन का कहना है कि जल्द उसे पकड़ा जाएगा या फिर नहीं हुआ तो मारने के भी आदेश दिये गए हैं लेकिन तब तक पता नहीं इस तरह से कितने लोगों के खलकते दिखाई देंगे और इसी से बचने की जरूरत है अपने वीडियो जनलिस साथी विकास ठाकूर के साथ मैं प्रशांद चुरहे न्यूज एट इन इंडिया बहराईच